यानि Simplified Work-Base Accounting Application for Penchayati राज यह एक प्रकार से ग्राम पंचायतों के संपूर्ण डिजिटी किल्दी करन की तरफ एक बड़ा कदम है यह भविश्य में ग्राम पंचायत के अलग अलग कामों का लेखा जोखा रखने वाला सिंगल प्लेटफर्म बनेगा अब अलग-अलग अप्लिकेशन्स में अलग-अलग काम करने की कोई जरूरत आपको नहीं पड़ेगी जैसा अभी बताया गया इस पोर्टल पर इस एप पर पंचायत के विकास कारिय की डिटेल उससे लेकर के उसके लिए ताय किये ये फण उस फण का कहां खर्च हुआ उसकी विज्ञानकारिया ये सारी बाते उसमें उपलब्द रहेगी इसके जरिये गाउं का कोई भी नागरिक अपनी ग्राम पंचायत में क्या चल रहा है क्या काम काज हो रहा है काम कहां तक पहुँचा है सारी चीजें अपने मोबाइल पर से जान पाएगा जानकारी रख पाएगा इससे ग्राम पंचायतों में पारदर्शीता ट्रांसपरंसी भी बढ़ेगी रिकॉर्ड रखने का काम भी बहुत सरल हो जाएगा और प्रोजेस्ट की पारदिंग से लेकर कंप्लीशन की प्रक्रिया भी तेज होगी आप कल्पना कर सकते हैं इक ग्राम स्वराज के माद्यम से आप सभी को कितनी बड़ी सक्ति मिलने जा रही है साथियों गावों में प्रापर्टी को लेकर के संपति को लेकर जो स्थीती रहती है वो आप सभी भली भाती जानते है स्वामित्व योजना इसी को ठीक करने का एक प्रयास है इस योजना के तहट देश के सभी गावों में आवासों की ड्रोन में ड्रोन के माद्यम से पूरे गावों की एक एक संपति की मैपिंग की जाएगी इसके बाद गावों के लोगों को उस संपति का उस प्रापर्टी का एक माली का ना प्रमाण पत्र यानि टाइटल डिड दिया जाएगा स्वामित्व योजना से गावों के लोगों को एक नहीं अनेक लाब होंगे पहला तो यहां कि प्रापर्टी को लेकर जो ब्रम की स्थिती रहती है वो दूर हो जाएगी जगड़े खतम हो जाएंगे दूसरा इससे गावों में विकास योजनाओं की बहतर प्लानिंग में और जादा मदद मिलेगी इसका एक और बड़ा लाब यह होगा कि इससे शहरों की ही तरह गावों में भी आप बैंकों से लोन ले सकते हैं लोन लेने का रास्ता भी आसान हो जाएगा जब आपके पास स्वामित्व होगा तो उस संपत्य के आधार पर आप बैंक से लोन ले सकते हैं जो जीवन में बहुत काम आ सकती हैं साथियो अभी यहने फिलहाल उत्तरप्रदेश, महराष्ट्र, करनाटक, हरियाना, देश और उत्तराखन, हिंदुस्तान के अलग-अलग छेत्र के छे राज्यों में इस योजना को प्रारंगिक तोर पर प्रारंग कर रहे हैं और जब काम करेंगे तो अनुभव आएगा उसमें कमियां क्या है वो द्यान में आएगी गल्तियां क्या है वो द्यान में आएगी और उसको ठीक करना होगा और जब ठीक हो जाएगी उसका सुधार हो जाएगा उसके बाद ये योजना हिंदुस्तान के हर गाउं में लाग प्रोटी उसकी परिक्षा संकट के समय ही होती है अगर आप प्रोटेक्टिव एन्वार्मेंट में हैं चारों तरब से संबले हुए हैं कोई दिक्कत नहीं है कोई कश्ट नहीं है तो आप में सामर्त है कि इसमा पता ही नहीं चलता बहुत देखरेक भरे माहोल में सच्ची सिख्षा का पता कभी नहीं चलता सच्चे सामर्त का भी पता नहीं चलता है इस कोरोना संकट ने दिखा दिया है कि देश के गाउं में रहने वाले लोग बले उन्होंने बड़ी-बड़ी और नामी उनिवर्सिटी में सिख्षा न लिखो लेकिन इस दोरां उन्होंने मतलब आप सबने अपने समस्कारों अपनी परंपराओं की सिख्षा के अधवूत दर्शन कराए हैं गाउं से जो अपडेट आ रहा है जो जानकारी आ रही है वो बड़े-बड़े विद्वानों के लिए भी प्रिना देने वाली बाते हैं मेरे सातियों ये काम आप ने किया है आपके गाउं के प्रतेक नागरिक ने किया है माताओं बहनोंने किया है मेरे आदिवासी भाई बहनोंने खेत खलिहान में काम करने वालों ने फसल कटाई वार बॉआई में जुटे सात्यों ने देश को प्रेना देने वाला अद्भूत काम आपने किया है और इसलिए मैं हिंदुस्तान के हर गाओं को हर गाओं वासियों को प्रनाम करता हूं आप सभी ने दुनिया को बहुत सरल सब्दों में मंत्र दिया है और मैं मानता हूँ हमारे देश के हर कौने में आपका दिया हुआ ये मंत्र बहुत काम आएगा आपने बड़े सिंपल सब्दों में ने कह दिया न सोशल डिस्टंसिंग का सब्द प्रयोग किया न लॉकडाउन का शब्द का प्रयोग किया बड़े-बड़े शब्दों का प्रयोग ने किया आपने सिंपल सा मेसेज दे दिया दो गजदूरी का दो गजदूरी का या कहें दो गजदे की दूरी का इस मंत्र के पालन पर गावों ने बहुत अध्भूत काम किया है दोगजदुरी यानि सोशल डिस्टंसिंग बना कर रखने से आप कोरोना वायरस को भी खुद से दुर रख रहे हैं किसी संभवित संक्रमन से खुद को बचा रहे हैं और ये आपके ही प्रयास है कि आज दुनिया में चर्चा हो रही है कि कोरोना को भारत ने कर रहे हैं